हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Examयात्रा में। तो फाइनली 4th phase का नोटिफिकेशन जारी करने के बाद उसका सीटी भी जारी कर दिया गया है कि मतलब जो 4th phase के स्टूडेंट्स हैं उनका सेंटर कहाँ है और किस शहर में दिया है और किस पाली में उन लोगों का एग्ज़ाम होने वाला है। तो इसका डेट भी जारी कर दिया गया था, आपको डेट 9 तारीख के डेट में जारी हुआ था। और फाइनली उसके आने के बाद में सभी विद्यार्थी को, सभी विद्यार्थी आने के बाद में सभी विद्यार्थियों का आप लोग ये बोला जाता है कि जो मतलब उनका सीटी भी जारी कर दिया गया था और जो S C S T candidate है उनका मतलब ट्रेवल पास भी आज डाउनलोड हो जाएगा। और उसके आने के बाद में तो आप लोग देखता है कि देखा जाता है कि बचता है एक RRC Hubli, और हुबली का एग्ज़ाम अभी तक नहीं लिया गया है। तो आइए चलिए बात करते हैं हम लोग 4th phase की नोटिफिस-, नोटिफिकेशन के बाद जो मतलब उसका जो एग्ज़ाम होने वाला है, जो हुबली जोन है उसका कब तक होने वाला है और कि कितना लेट लग सकता है। तो इसमें आपको बताया गया था कि वन दो हज़ार उन्नीस लेवल पोस्ट वन का जो मतलब नोटिस 4th phase का आया था, आप लोग देख रहे हैं notice on exam schedule for C B T phase, phase 4। उसके आने के बाद में मतलब आपको बताया जाता है कि यहाँ पे देखिए 4th phase schedule of 19 तारीख से डेट से लेकर और 7/10 तक, मतलब इसी महीने की 19 तारीख से अगले दसवां महीना 7 तारीख तक मतलब ये 4th phase का एग्ज़ाम को कंप्लीट कर दिया जाएगा। और बीच में ही दशहरा आपको पड़ रहा है, उसका भी इसमें एक एक दिन, कितना दिन का छुट्टी है तो मुझे कंफर्म मालूम नहीं है, लेकिन बीच में उसका भी छुट्टी है जिसके कारण इसको इतना डिले किया गया है। और इससे पहले भी इसका कम समय में भी एग्ज़ाम हो सकता था। तो फिर इसमें 3 आरआरसी का दिया है, जिसमें देखिए central railway Mumbai, east central Kolkata and, in central north central railway Gorakhpur. और यहाँ पे देखिए आपको नॉर्थ सेंट्रल रेलवे गोरखपुर को दिया गया था, इसमें 3 आरआरसी का दे दिया गया था। उसके बाद आगे चलिए बात करते हैं हम लोग exam scheduled of remaining phase. देखिए यहाँ पे एक बड़ी बात बताई गई थी आपको उसी समय जब भी नोटिस आया था 9 तारीख के डेट में, साउथ वेस्टर्न रेलवे हुबली, अगर एक हुबली का नोटिस नहीं जारी किया गया था। और हुबली का नोटिस क्यों नहीं जारी किया गया था इसके बारे में कोई भी अभी तक ऑफिशियल नोटिस रेलवे ने जारी नहीं किया है। और जो कोई भी यूट्यूब चैनल वाले बता रहे हैं वो अपने अनुभव के आधार पर ही बता रहे हैं कि इन लोगों का एग्ज़ाम कब तक लिया जा सकता है। तो पता चलता है कि मतलब इससे पहले आरआरसी रांची के चेयरमैन का मतलब एक बयान आया था कि आपको आरआरसी जो ग्रुप d का एग्ज़ाम है वो उसको आप लोग हम लोग 7 तारीख तक कंप्लीट करा लेंगे, जिसमें 4th phase तक ही एग्ज़ाम को इसमें बताया जा रहा है 7 तारीख तक लिया जाएगा। तो फिर एक जो ये हुबली जोन बचता है, क्या इसका एग्ज़ाम 7 के बाद होगा या मतलब कुछ दिन के लेट के बाद होगा, तो इसके बारे में अभी तक कोई ऑफिशियल नोटिस जारी नहीं किया गया। अगर ऑफिशियल कोई नोटिस भी जारी होती है तो हम लोग इसको अपने यूट्यूब चैनल के नाम माध्यम से आपको बताएंगे। और देखिए इसके बारे में कुछ कुछ अफवाहें भी फैल रही है कि इसका एग्ज़ाम मतलब नहीं होगा, कुछ दिन के बाद होगा। तो इसके बारे में तो मैं कुछ नहीं बता सकता, मतलब हमारे जानने के अनुसार में इसका एग्ज़ाम होगा। और पता चलता है कि मतलब वहाँ पे जैसे देखिए आप लोग इससे पहले एनटीपीसी जो सेकंड फेज़ का एग्ज़ाम हुआ था, जिसमें आपको एक जोन जो है आरआरबी गुवाहाटी का छोड़ दिया गया था और वहाँ पे बाढ़ के कारण उसको छोड़ दिया गया था, जिसके कारण आपको वहाँ का एग्ज़ाम लेने में लेट किया गया था। तो फिर उसका ये पंद्रह या एक महीने के बाद में एग्ज़ाम हुआ और उसका आंसर की भी जारी हुआ, सब उसका हो चुका है। वैसे ही हो सकता है वहाँ पे अगर बाढ़ की समस्या है तो बाढ़ की समस्या है तो हो सकता है कि जो हो सकता है उसमें आपको पंद्रह दिन दस दिन लेट हो। अगर ऐसी कोई समस्या वहाँ पे नहीं है तो सात के बाद उनका एग्ज़ाम होगा। और इसका मतलब नोटिस लगता है कि जैसे सभी फेज का नोटिस वहीं दस दिन बारह दिन पहले जारी किया गया था, तो हो सकता है ऐसा भी उनका दस दिन पहले इन लोगों का भी पच्चीस तक या बाईस तक या सत्ताईस तक, मतलब इसी मंथ में इन लोगों का नोटिस जारी हो सकता है। और बाकी इस वीडियो में यहीं तक जानकारी अभी तक रहेगी। और बाकी आप लोग को जैसे नोटिस उसका जारी होता है तो हम आप लोगों को उसके बारे में बताएंगे। ये देखिए नौ तारीख की डेट में इसका नोटिस जारी किया गया था, जो आपको ये 4th phase का नोटिस है। आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं 4th phase का नोटिस जो नौ तारीख के डेट में जारी किया गया था और आज बारह तारीख है, जिसको आप लोग देख सकते हैं। तो आगे जैसे ही पल पल की अपडेट होती है तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिसमें सभी प्रकार की न्यूज़ के जो बाकी यहीं तक। जय हिंद।